तो हमारे पार्लेमेंट के अंदर 43% पॉलिटीशन ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश हैं और उसमें से 29% ऐसे हैं जिनके उपर मडर, रेप, फिरोथी ये सारे चार्जेश हैं और ऐसा नहीं है कि खाली MPs ही हैं, हमारे MLA भी इसमें पीछे नहीं है अगर मैं 2015 Delhi election की बात करूँ, तो उसमें 70 में से 43 नेता ऐसे जीत के आये थे, जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश थे और अगर करन्ट की बात करें, तो 37 MLA ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश हैं और यह ऐसा नहीं है कि किसी ने आरोप लगा दिया या F.I.R. है, यह वो चार्जेश हैं जिस सुप्रीम कोर्ट के अंदर फ्रेम हो चुके हैं मतलब पुलिस गई है, वहाँ पे उसको evidence confirm हुए, eyewitnesses मिले हैं, यह वो चार्जेश हैं यह problem तो बहुत ही छोटी सी है, कि parties क्रिमिनल्स को ticket ना दे और लोग क्रिमिनल्स को vote ना दे लेकिन इस छोटी सी problem के लिए 1999 से लड़ाई चल रही है और अभी तक इसका solution नहीं हुआ 1999 में Association for Democratic Reform, जैसे ADR नाम से ज़्यादा जानते हैं लोग इन्हों ने जो भी क्रिमिनल्स है पॉलिटिक्स में इनके लिए एक P.I.L. डाली डेली हाई कोट में और डेली हाई कोट ने उसको accept भी कर लिए जब डेली हाई कोट ने यह P.I.L. accept की थी तो यह चीज वहीं खतम हो गई थी यह जो नेता जीने हम जिता के लाते हैं न यह सब लोगों ने मिलके उस P.I.L. के अगेंस में सुप्रीम कोट में अपील कर दी जब सुप्रीम कोट से भी इनकी अपील खारीज हो गई तो हमें वो देखने को मिला जो हमने कभी नहीं देखा था यह सारी पार्टियां एक हो गई जब हमारे देख की सिक्यूरिटी की बात आती है उरी अटैक हो गया बाला कोट हो गया या हमले वाली सिचुएशन मनती है तब भी यह पार्टियां एक नहीं हो गई थी लेकिन इस चीज़ के लिए यह सारी पार्टियां एक हो गई थी और के लिए उसको दिक्कत आजाएगी. लाखों कह दी ऐसे हैं जिन पर भी जज्जमेंट नहीं आया, जो अंडर ट्रायल हैं, उनको जेल में डाल रखा है. तो ये सारी चीज़ें जो applicable होती हैं, सिर्फ politicians के लिए होती हैं, बाकी किसी के लिए नहीं. इतने बड़े सांसरती छेत हो बन जाता है. पार्टी के लिए funding इखटी करनी हो, self financing, black money, campaigning के लिए finance इखटा करना हो, हर एक चीज़ में माहिर होते हैं. इसलिए political parties की ये पहली पसंद बन जाता है. पहले लोग इतनी demand में नहीं थे. पहले वही भीड इखटी करना, boot capturing, इनी सब चीज़ों तक ये लोग वोट देना. आज की date में आज FIR करने के लिए भी आपको जुगार की जिरूत होती है. लेकिन वहीं अगर आप अपनी कास्ट वाले नेता के पास जाओगे तो आपका काम हो जाएगा. थोड़ा बहुत आपका हिसाब किताब देखेगा, आपका काम कर देगा हो. तो ये जो system कमजोर है. ये मजबूर करता है लोगों को इन लोगों को वोट देने के लिए. और ये लोग पूरा ध्यान रखते हैं कि ये system कभी strong ना हो. अगर तुम closely observe करो तो हर नेता यही तो समझाने की कोशिश कर रहा है. कि system सारा खराब है, system में यह यह कमिया है और मैं तुम्हें इ या बाहुबली टाइप एक नेता खड़ा कर दो. जो system काम नहीं कर पा रहा है, वो काम तुम करने लगो. लोग तुम्हें वोट देने लगेंगे. इन केस अगर कोई ज़्यादा होशियार बन रहा है या लोगों में ज़्यादा समझ आ गई है, तो एक छोटा सा दंगा करा करके कोई जब आएगा, तो वो return of investment नहीं देखेगा. ऐसे ये सारी parties आपस में कितना लड़ती रहती है, कितने वैचारिक मत भेद हैं इनके आपस में. लेकिन जब भी transparency in party funding की बात आती है, इस सब लोग एक जैसा रागलाबते हैं. ये लोग कभी भी party funding में transparency आने ही नहीं द देख रहे हैं. और जब हमारे नेताओं की बात आती है, तो 47,000 police वाले 14,842 नेताओं को security दे रहे हैं. अब बाहु बलियों को क्या ज़रोत है security की? कभी किसी criminal को देखा है, जिसके आगे पीछे IS, PCS, police वाले जी हजूरी कर रहे होते हैं. बहुत ही worse scene होता है. हर साल reports आती है कि 75% से भी ज़्यादा लोगों को police पे भरोसा ही नहीं है. इंडिया एक लोती ऐसी जगा है जहाँ पे police को देख के इंसान safe feel करने के बजाए डरता है. एक 15 साल के बच्चे तक को पता है कि IPL में सक्टा लगाने के लिए किस के पास जाना है. लेकिन हमारी police को नहीं पता है. और ये सारा system, ये जो weak system है हमारे निताओं को बहुत suit करता है. क्योंकि जिस दिन ये strong हो गया तो इन सब की दुकाने बंद हो जाएंगी. इंडिया की 65% आबादी 35 की age से नीचे है. जो हमारा लोग सबा है उसकी average age है 54 और राज सबा की age 63.5 है. एक दो case अगर छोड़ दें तो आम आदमी के लिए politics में गुसने का रास्ता नहीं है. अगर आप google पे search करोगा न top 10 young politicians तो एक भी नाम उसमें ऐसा नहीं होगा जिसका कोई family से political connection ना हो. आजादी के बाद से 0.5% से भी कम politicians ने अपने बच्चों को army में भेजा है. वहाँ नहीं भेजते ही लोग. हम इसमुद्य देखते हैं manifesto में और खुछ हो जाते हैं. इंडिया ने British parliamentary system adapt किया और उसमें एक बहुत ही important चीज है shadow cabinet वो हमने छोड़ दी. इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है और ये लोग हमें पता लगने भी नहीं देते हैं. इसमें होता ही है कि अगर मैं Finance Ministry का ये example लोग तो जो भी ruling party का finance minister है उसके parallelly एक opposition का भी finance minister assign हो जाएगा. और जो ruling party का finance minister है उसकी activities को opposition का finance minister लोगों तक महुचाएगा. और इसी तरीके से हर department में होता है और लोगों के लिए बड़ा beneficial रहता है. क्योंकि छोटे से छोटे काम के लिए हमारे इंडिया में बहुत सा तो हमेशा मंदिरों और मज्जितों के लिए ही लड़ते हैं. ये सारी चीज एकदम से तो सही हो नहीं जाएंगी. लेकिन एक चीज हमारे हाथ में है कि यार हम कम से कम किसी criminal को तो vote ना दे. और ऐसा तो होता नहीं कि सारे सारे line से criminal ही खड़े हो जाते हैं. हमें बस इतना कर अगर हमें अपने candidate के बारे में कर ली तो ये criminal जितने भी हैं परलेमेंट में नहीं दिखेंगे. ये वहीं दिखेंगे जहां इनको होना चाहिए. लास्ट में एक ही question पर मैं इस conversation को end करूँगा कि politics अगर समास सेवा है तो salary क्यों? और अगर नौकरी है तो exam और qualification क्यों नहीं